Hello everyone, welcome to Teacher Junction. और अपनी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे DSSSB TGT Hindi Male का जो एग्ज़ाम हुआ है उनके लिए एक्सपेक्टेड Cutoff कितना रह सकता है। ये एक्सपेक्टेड Cutoff हमने तैयार किया है कैंडिडेट्स का रिव्यू लेकर, नंबर ऑफ़ कैंडिडेट कितने हैं और हर कैटेगरी के अंदर वैकेंसी क्या है, इन सभी बातों को कैलकुलेट करने के बाद और नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि एग्ज़ाम अलग अलग शिफ्टों में हुआ है तो नॉर्मलाइजेशन भी यहाँ पर होगा। इन सब चीज़ों को देखते हुए हमने ये एक्सपेक्टेड Cutoff तैयार किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बहुत जल्दी से देख लेते हैं पिछली बार की क्या स्थिति रही थी। पिछली बार TGT Hindi Male के लिए जनरल कैटेगरी के अंदर वैकेंसी थी एक सौ तिरालीस, इस पर कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया था सात हज़ार दो सौ तिरासी और एग्ज़ाम में प्रेजेंट रहने वाले कैंडिडेट थे टोटल छः हज़ार सात सौ इकतीस। इनके लिए जनरल कैटेगरी की एक सौ तिरालीस सीटों पर ई डोजियर का Cutoff था एक सौ चौबीस पॉइंट चार तीन और सिलेक्शन का Cutoff था एक सौ छब्बीस पॉइंट नौ सात। ओ बी सी के लिए वैकेंसी थी सतासी, अप्लाई किया था एक हज़ार नौ सौ एक कैंडिडेट्स ने। ई डोजियर का Cutoff इनके लिए गया था बहत्तर पॉइंट आठ सात और सिलेक्शन का Cutoff था चौहत्तर पॉइंट छः पाँच। एस सी कैटेगरी के लिए वैकेंसी थी चौबीस, अप्लाई किया था पाँच हज़ार पाँच सौ पंद्रह कैंडिडेट्स ने। ई डोजियर का Cutoff था एक सौ सत्रह पॉइंट नौ पाँच और सिलेक्शन का Cutoff था एक सौ बाईस पॉइंट ज़ीरो नौ। एस टी कैटेगरी में वैकेंसी सत्रह थी, कैंडिडेट ने अप्लाई किया था दो हज़ार छः सौ पचानवे। ई डोजियर का Cutoff इनके लिए रहा था एक सौ ग्यारह पॉइंट तीन एक और सिलेक्शन का Cutoff था एक सौ चौदह पॉइंट नौ पाँच। पी एच ओ एच कैटेगरी के लिए वैकेंसी चार थी और पी एच वी एच की भी वैकेंसी चार ही थी। दोनों को कुल मिलाकर पी एच कैटेगरी में छः सौ अट्ठानवे कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया था। इनमें से पी एच ओ एच के लिए ई डोजियर का Cutoff था एक सौ ग्यारह पॉइंट छः ज़ीरो और सिलेक्शन का था एक सौ इक्कीस पॉइंट दो नौ। पी एच ओ एच का तो हो गया, पी एच वी एच के लिए ई डोजियर का Cutoff था एक सौ चार पॉइंट नौ एक और सिलेक्शन का था एक सौ चौदह पॉइंट आठ चार। तो ये सब तो बात रही पिछली बार की। अब की बार का Cutoff डिस्कस करने से पहले हम आपके साथ डिस्कस करेंगे एक सर्वे। इस सर्वे के अंदर हिस्सा लिया है सैंतीस थर्टी सेवन कैंडिडेट्स ने जो एग्ज़ाम दे करके आए हैं। इन कैंडिडेट्स ने हमें क्वेश्चन का लेवल शेयर किया और ये बताया कि इनको क्वेश्चंस आसान लगे, कठिन लगे या फिर औसत स्तर के लगे। इनमें सबसे ज़्यादा सैंतीस में से पच्चीस लोगों ने वोट किया है आसान के लिए। अगर परसेंटेज देखें तो sixty seven point five six percent लोगों को क्वेश्चंस का लेवल आसान लगा है। सात कैंडिडेट्स ने वोट किया है कठिन के लिए, तो अट्ठारह पॉइंट नौ एक परसेंट कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको क्वेश्चंस का लेवल कठिन लगा है। एग्जाम में जो पूछे गए हैं वो क्वेश्चंस कठिन लगे हैं और पाँच लोगों को क्वेश्चंस औसत स्तर के लगे हैं, ना तो आसान लगे और ना ही कठिन। अगर परसेंटेज देखें तो तेरह पॉइंट पाँच एक परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको क्वेश्चंस औसत स्तर के लगे हैं। तो इस सर्वे से कुछ बातें क्लियर हो जाती हैं। एक तो ये कि इसमें ज़्यादा लोग क्वालिफाई करेंगे और Cutoff भी कुछ ज़्यादा रहेगा।
क्वेश्चंस के बारे में पूछने पर कैंडिडेट्स ने बताया कि अधिकतर क्वेश्चन ग्रामर से पूछे जा रहे हैं और जीके वगैरह थोड़ा उनके लिए डिफ़िकल्ट रहा, लेकिन ओवरऑल क्वेश्चंस आसान ही लगे। चलिए अब कट ऑफ की तरफ चलते हैं और कैंडिडेट और वैकेंसी देखते हैं। अब की बार टीजीटी हिंदी मेल के लिए जनरल कैटेगरी के अंदर वैकेंसी है तीन सौ उनतीस। इस पर अप्लाई किया है तीन हज़ार तीस कैंडिडेट्स ने। इनके लिए ई डोजी का कट ऑफ रह सकता है एक सौ पाँच से एक सौ दस और सिलेक्शन का रह सकता है एक सौ नौ से एक सौ सोलह। ओबीसी के लिए वैकेंसी है एक सौ तिरसठ, कैंडिडेट्स हैं नौ सौ छप्पन। ई डोजी का कट ऑफ रह सकता है अस्सी से पचासी और सिलेक्शन का रह सकता है इक्यासी से छियासी। एससी कैटेगरी में वैकेंसी पच्चीस है, कैंडिडेट्स कंपेरेटिवली ज़्यादा हैं, दो हज़ार आठ सौ चौरानवे कैंडिडेट्स हैं। ई डोजी का कट ऑफ इनके लिए रह सकता है एक सौ छः से एक सौ ग्यारह और सिलेक्शन का रह सकता है एक सौ सात से एक सौ बारह। एसटी कैटेगरी में वैकेंसी है तेरह, अप्लाई किया है एक हज़ार तेरह कैंडिडेट्स ने। ई डोजी का कट ऑफ इनके लिए रह सकता है सौ से एक सौ पाँच और सिलेक्शन का रह सकता है एक सौ तीन से एक सौ आठ। इकोनॉमिकल वीक सेक्शन में वैकेंसी छब्बीस है, चार सौ बीस कैंडिडेट्स ने इस पर अप्लाई किया है। ई डोजी का कट ऑफ इनके लिए हो सकता है पचासी से नब्बे और सिलेक्शन का रह सकता है नब्बे से पचानवे। पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में बाईस वैकेंसी है, टोटल कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया है दो सौ इकहत्तर। इनके लिए ओ एच और वी एच की अगर हम अलग अलग बात करें तो ओ एच के लिए ई डोजर कट ऑफ रह सकता है एक सौ चार के आसपास और वी एच के लिए ई डोजर कट ऑफ हो सकता है एक सौ नौ के आसपास। सिलेक्शन का कट ऑफ भी इनके लिए ओ एच के लिए हो सकता है एक सौ चौदह और वी एच के लिए हो सकता है एक सौ उन्नीस के आसपास। ठीक है, दो चार नंबर इधर या उधर। इसके साथ ही जैसे ही रिजल्ट आएगा उसको हम यहाँ पर अपडेट कर देंगे। आंसर की का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा, तो जुड़े रहिए। Thank you so much for watching and good luck.